आप अपनी लाइफ में चाहे कितने ही परेशान क्यों ना हो, चाहे कितनी ही उलझने क्यों ना हो लाइफ में, बट फिर भी अपने आप को स्टेबल रखना, अपने मन को कंट्रोल में रखना, यकीन रखना, पेशेंस रखना, ये सोचना कि जो भी चीज़ें हैं ना ये बदल जाएंगी, सही वक्त का इंतज़ार करना, क्या ये सारी चीज़ें प्रैक्टिकली पॉसिबल है? क्या ये किताबी बातें लगती हैं आपको? क्या ये सारी चीज़ें हम अपनी लाइफ में करते हैं? और अगर नहीं करते हैं तो क्या हम ये सारी चीज़ें कर सकते हैं? क्या ये पॉसिबल है? आज इसी के बारे में बात करूंगी। Hello, my name is Priti and welcome to my channel Jazba. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं। हमारी लाइफ में हर जगह हर फील्ड में सब कुछ सही नहीं चलता है, परमानेंट तो यहाँ कुछ है ही नहीं। टाइम के साथ साथ ना चीज़ें बदलती ही हैं, बट जब कोई चीज़ ऐसे बदलती है ना जो कि हमारे फेवर में नहीं है, जब कोई ऐसा चेंज होता है ना जो हमारे अकॉर्डिंग नहीं हुआ होता है, तो ऐसे में ना हम घबरा जाते हैं, हम डर जाते हैं, हम भगवान से शिकायत करने लगते हैं या फिर हम किसी ना किसी को उसका ज़िम्मेदार बना देते हैं। ऐसे में हम अपनी प्रॉब्लम्स को, अपनी दुख और तकलीफ़ को और ज़्यादा फील करते हैं। हमारी परेशानी कम नहीं होती है, बल्कि हमें वो चीज़ और बड़ी लगने लगती है। ऐसे में ना आप अपनी प्रॉब्लम्स को दूसरों को ना बता करना भगवान को बताइए। भले ही उन्हें सब कुछ पता है, बट फिर भी आप उनसे कनेक्ट होइए, उनसे अपने मन की बात कहिए, उनसे अपनी चीज़ों को शेयर करिए। ऐसा करके ना आपको काफ़ी सुकून मिलेगा, काफ़ी रिलैक्स फील करेंगे आप। अपनी परेशानियों से ना धीरे धीरे करके बाहर भी निकलने लगेंगे, आपको कोई ना कोई रास्ता ज़रूर मिल जाएगा। ये सारी चीज़ें सुनने में प्रैक्टिकल नहीं लग रही होंगी ना, बट ये चीज़ें सच है। आप करके तो देखिए, एक अलग कनेक्शन बन जाएगा आपका गॉड से। लोगों ने ना सोशल मीडिया को हर तरीके से यूज़ करना स्टार्ट कर दिया है। अपने सुख को, अपने दुख को, अपनी परेशानियों को, अपनी मुसीबतों को, अपनी लाइफ के सारी प्रॉब्लम्स को वो सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हैं, या फिर कुछ ऐसा पोस्ट ज़रूर करते हैं जिससे कि लोगों को पता चल जाए, लोगों को कुछ ना कुछ अंदाज़ा मिल जाए कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है। हम सारी इन्फॉर्मेशन देते हैं सबको। लोग उस पर लाइक और कमेंट भी करते हैं, बट लोगों को ना आपसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपकी लाइफ में क्या चल रहा है उन्हें कोई मतलब नहीं है। वो बस आपके मज़े लेते हैं, आपका मजाक उड़ाते हैं। उन्हें आपसे ना कोई सिंपैथी विम्पथी नहीं होती है। आपके साथ कुछ भी गलत होता है, किसी के साथ कोई भी अनबन होती है, आपकी जॉब चली जाती है, आपका ब्रेकअप हो जाता है, या फिर किसी भी टाइप की आप कोई भी प्रॉब्लम को झेल रहे हों, आप उससे रिलेटेड चीज़ों को आप पोस्ट करते हैं। इससे ना जो आपके जानने वाले हैं उन्हें ज़रूर पता चल जाता है कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, और ऐसे में ना वो उस चीज़ का मजाक भी बनाते हैं। कहीं ना कहीं आपके इमोशंस का खिलवाड़ होता है।
सोशल मीडिया को ना अपनी लाइफ का आईना मत बनने दीजिए, ये बहुत ही बचकानी हरकत लगती है। अपने इमोशंस को ना सोशल मीडिया पर पोस्ट करना बंद करिए। किसी को भी ना आपसे कोई मतलब नहीं है, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लोग सिर्फ कहने के लिए साथ हैं, सच में साथ बहुत कम लोग होते हैं। कई बार हमारी लाइफ में ना प्रॉब्लम्स इतनी बड़ी नहीं होती है, बट हम ना कुछ बेवकूफ़ियाँ कर देते हैं या फिर हम ओवर थिंकिंग करके उस प्रॉब्लम को काफ़ी बड़ी बना देते हैं। आप प्रैक्टिकली चीज़ों को ज़्यादा समझते हैं ना, तो आप ये क्यों नहीं सोचते हैं कि लाइफ है तो प्रॉब्लम्स आती रहेंगी, अप डाउन्स लगे रहेंगे, कुछ ना कुछ परेशानियाँ, दुख तकलीफ़ हम झेलेंगे ही। हम इन परेशानियों को आने से नहीं रोक सकते हैं, बट हाँ, हम ये ज़रूर कर सकते हैं कि हम अपने नज़रिए को बदल लें, हम अपनी सोच को बदल लें, हम अपने काम करने के तरीक़ों को बदल लें। इससे ना हम अपनी परेशानियों को कम ज़रूर कर सकते हैं, उसे सॉल्व ज़रूर कर सकते हैं। जो भी प्रॉब्लम आएगी उसे हम फेस ज़रूर कर पाएंगे। इमोशनल इंसान है बहुत ना, तो ऐसे में आपको ये समझने की ज़रूरत है ना कि कोई भी आपसे कितना भी प्यार क्यों ना करे, कोई भी आपसे कितना ही दिल से क्यों ना कनेक्ट हो, कोई अपना कितना ही क्यों ना हो, बट फिर भी ना आपको अपनी लाइफ के जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी चैलेंजेस हैं, उसे आपको खुद ही फेस करना होगा। लोग आपको सपोर्ट भले ही कर दें, बट उस चीज़ से फेस तो आपको ही करना है। हिम्मत तो आपको खुद जुटाना होगा ना। आपको ना अपनी लाइफ में अपनी चीज़ों को सही रखने के लिए खुद एफर्ट डालना होगा, खुद अपने लिए सोचना होगा। अपने इमोशंस को ना अपनी कमज़ोरी मत बनने दीजिए। इमोशंस जो हैं ये बस एक फीलिंग है जो हमें एहसास दिलाती है अपनों का, जो हमें अटैच रखती है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप उनके ऊपर डिपेंडेंट रहिए। आप अपने प्रोफेशनल लाइफ में थोड़े से परेशान चल रहे हैं, अगर आपके ऊपर काम का बहुत प्रेशर है, तो ऐसे में ना थोड़ा सा चिल करके देखिए, माइंड को थोड़ा सा डाइवर्ट करिए, थोड़ा सा खुद को ब्रेक दीजिए। अपने माइंड को शांत रखने की कोशिश करना ज़्यादा ज़रूरी है। ये चीज़ें थोड़ी सी मुश्किल है, बट आपको करनी होगी, क्योंकि ज़रूरी तो यही है ना। अगर आप अपने रिलेशंस को लेकर परेशान हैं तो ऐसे में ना थोड़ा सा डिटैच होने की कोशिश करिए, थोड़ा सा डिस्टेंस बनाकर देखिए, बोलने के बजाय ना शांत रहने की कोशिश करिए। ऐसे में ना आपको समझ में आएगा कि आपको क्या करना है, आप सही चीज़ों को समझ पाएंगे। आपने पुरानी क्या गलतियाँ की हैं ना, वो भी आपको समझ में आएगा। फिर से आपको उस चीज़ को नहीं रिपीट करना है और आगे किस चीज़ का ध्यान रखना है ना, ये भी आप समझ पाएंगे। अगर हम सारी चीज़ों को एक साइड करके ना थोड़े टाइम के लिए हम खुद पर ध्यान दें, हम खुद को समझने की कोशिश करें, अपने मन को स्टेबल करने की कोशिश करें, तो ऐसे में ना हम काफ़ी चीज़ें समझ जाते हैं, हम अपनी लाइफ की काफ़ी प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेते हैं, काफ़ी चीज़ें अपने आप ही सही होने लगती हैं।
अगर आप ये सारी चीज़ें करने की प्रैक्टिस करेंगे ना तो ये चीज़ें ज़रूर होंगी, ये पॉसिबल है। करके तो देखिए। अगर वीडियो अच्छी लगे ना तो लाइक करिए और सब्सक्राइब भी करिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में। Thank you for watching. Bye bye.